हलो एवरिवन, वेलकम टू स्टड़ी आईक्यू स्टड़ी आईक्यू के इस वेडियो में मैं तीसरे हफ़ते का भाग एक आप तर लिए कराऊंगा टोटल क्वेश्चन से लगभग 90 और जो भाग 2 होगा वो मैं लाऊंगा जब यह खतम हो जाएगा 3 दिन के बाद और तब मैं लाऊंगा अगले 90 क्वेश्चन तो टोटल क्वेश्चन होंगे 180 अगर आप SSC, CGL, Bank P.O. UPSC की तायारी कर रहे हैं तो याद रखिए कल से हमारी सेल स्टार्ट हो रही है 21 तारिक से 21 तारिक से नवरात्री सेल है 27 तारिक तक जब धशेरा है तो इस सेल का आप लाब उठा सकते हैं ये सेल साथ दिन चलेगी और इसके बाद अगले एक महीने बाद फिर लगभग सेल आएगी दिवाली के समय पे तो इस सेल का आप उठाना चाहते हैं तो आप इन में से तीन नमबर में से कोई भी एक डायल कर सकते हैं या फिर studyiq.com पर जाकर ज्यादा जनकारी ले सकते हैं चले शुरू करते हैं जो वैज्ञानिक हैं उन्होंने एक पहला नक्षा बनाया है उस पानी का जो चांद के उपर चंद्रमा की मिट्टी में जमा हो गया था तो ये NASA का Moon Mineralogy Mapper, इन्होंने ये नक्षा बनाया है, अब आप ये बताईए, ये कौन सा यान था जो गया था, जो चंद्रमा था, वहापे कौन सा यान गया था, इसका नाम है चंद्रयान 1, चंद्रयान 1, और जो ये नक्षा बनाया है, ये बनाया है, ब्राउन युनिवर्सिटी के वेज्ञानिकों ने, जो अमरीका के है, अमरीका के जो वाइस प्रेजिडेंट है, वो है माइक पेंस, और जो NASA है, NASA का हेड़क्वार्टर है, वाशिंग्टन डीसी, वाशिंग्टन डीसी में ही IMF और World Bank का हेड़क्वार्टर भी है, और ये वह है, उनको स्टडी करेगा डीटेल में, ये पहला भारत का Center for Animal Law है, ये बनाया है, नालसार University of Law ने, और ये बहुत महशूर युनिवर्सिटी है, कानून संबंधी पढ़ाई के लिए हैदराबाद में जो तिलंगाना की राजधानी है, तिलंगाना में एक important national park याद रखिए, मुरुगावनी नेशनल पार्क, very important, मुरुगावनी नेशनल पार्क, तिलंगाना भारत का 29 वाराज्य है सबसे latest, और तिलंगाना के मुख्य मंत्री है, TRS पार्टी के, C. चंदरशेकर राओ, चंदरशेकर राओ, और TRS की full form होती है, तिलंगाना राष्टिय समिती, और Together for Peace, Respect, Safety and Dignity for All, यानि हम सम मिलके शांती के लिए, एक दूसरे के सम्मान, भाईचारे के लिए, सुरक्षा के लिए, और सब के सम्मान के लिए, एक साथ काम करें, ये कब मनाया गया, याद रखिए, ये बहुत important question है, 21 सितंबर को मनाया जाता है, International Peace Day, परधान मंत्री नरें Commission की स्कीम है, गुजरात के अंदर, जिसके चार भाग हैं, और गुजरात के जो गवर्नर है, वही मद्दे परदेश के गवर्नर है, इनका नाम है O.P. कोहली, और यहां के मुख्य मंत्री है विजयरूपानी, इन में से किस व्यक्ति को Atomic Energy Secretary पत से resign कर देना था, इनकी tenure खतम मौरिती, लेकिन इनको एक साल का extension मिल गया है, इनका नाम है शेकर बासू, शेकर बासू, वेरी वेरी इंपोर्टेंट, और यह पदम श्री जी चुके है, Atomic Energy Commission के भी ये चेर्मेन है, ये भी पूछ सकते है, Atomic Energy Commission के ये चेर्मेन है, और अब इने वन येर extension दे दिया गया है Atomic Energy Secretary पद से, इसके अलावा ये जो भाबा Atomic Research Center है, उसके डारेक्टर भी रहे हैं, और Nuclear Recycle Board के Chief Executive भी रहे हैं, और हमारे Minister कौन है Atomic Energy के लिए, Minister of State for Atomic Energy, जितेंदर सिंग, जितेंदर सिंग जो है, ये डॉक्टर जितेंदर सिंग, ये जो Development of North East के लिए हैं, उसके भी Minister of State है, परसोनेल और PMO, तो बहुत सारे Department है, डॉक्टर जितेंदर सिंग के पास, हमारी जो Army हैं, उन्होंने अभी अभी एक Carder Review किया, Junior Commissioned Officers का और दूसरी Ranks का, आखरी Carder Review Army ने कब किया था? आखरी Carder Review किया था, Army ने 1984 में, उसके बाद अब करा है Army ने 33 साल के बाद, और इनका ये कहना है कि 1,45,000 जो Officer हैं, उन पे इस एक सकारात्मक परभाव पड़ेगा, और इसको Defense Ministry ने भी Approve कर दिया है, Defense Minister है हमारी निमला सीतरमन, जो पहले Commerce Minister थी, नए Commerce Minister बने है सुरेश प्रभू, अब याद रखिए एक विशेश Question पूछेंगे, INS तारीनी, ये पहला जाहाज है भारत का जिसका संचालन महिलाएं कर रही हैं, और ये अभी अभी विश्वयातरा पे, विश्वभ्रमन पे न Match Fixing कर रहे थे, इनका नाम है चमारा सिल्वा, चमारा सिल्वा, और ये वहां के जो Local Match हैं उनको Fix कर रहे थे, इन पे एक और खिलाड़ी याद रखिए, इन पे भी Ben लगा दिया है, उतने popular रही है, मनोज देश प्रिया, मनोज देश प्रिया, इन पर भी दो साल का Match Fixing के लि अभी सो स्टंपिंग्स लेकर, और अब आपके लिए आज का पहला सवाल, महिंदर सिंग धोनी ने जो सोवा स्टंपिंग किया, वो किस खिलाड़ी का किया, अगर आप जी के धंग से पढ़ते हैं, तो कमेंट्स में लिखके बताइए, किस को स्टंप आउट करा, सोवा शि की सरकार है, जिसने अनाउंस करा है कि वो 20,000 करोड रुपे किसानों का करज माफ कर देगी, यह अनाउंस करने वाला राज्य है राजस्तान, राजस्तान के गवर्नर है कल्यान सिंग, जो किसी वक्त उत्तरपरदेश के मुख्यमंतरी होते थे, राजस्तान के अंदर है कई तो ये तीन याद रखिए इसके लावा डेजर्ट नेशनल पार्क भी है और रजस्थान की राजधानी है पिंक सिटी जैपुर इन में से किस व्यक्ति को प्रेजिडेंट बनाया गया है उत्तर परदेश हिंदी संस्थान का ये बहुत पर्तिष्टित है और आप जानते हैं ह गवर्नर कौन है राम नायक जो किसी वक्त साउथ मुंबई से इलेक्शन लड़ते थे बीजेपी के टिकट पर और मुख्यमंत्री है योगी अधित्यनाथ एक इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है उत्तर प्रदेश में सिरफ एक ही है दूदवा नेशनल पार्क ट्रेड डवलपमेंट रिपोर्ट आये 2017 की इसके हिसाब से पूरी दुनिया की एकोनोमी गरो करेगी 2.6% ये जो क्या कहते हैं इसे एस्टिमेशन है ये इतना गरो करनी चाहिए 2.6% ये रिपोर्ट कौन बनाता है ये वल्ल्ट एकोनोमी की जो पूरी दुनिया की रिपोर ए ट्रेड डवलपमेंट रिपोर्ट इसे बनाता है UNCTAD और इसके सेक्रेटरी जनल कौन है मिस्टर मुखीसा सेक्रेटरी जनल मतलब हैड या चीफ किटुई मुखीसा किटुई और UN के सेक्रेटरी जनल कौन है एंटोनियो गुटेरेस जो पॉर्चुगल के हैं और हेड़क टेस्ट विकेट लिए कौन बना है और ये छटा किरिकेटर है और टाइम लिस्ट में इनका नाम है जेम्स एंडर्सन सबसे ज्यादा विकेट लिए है मुरलिधरन ने 800 फिर शेनवन ने 708 फिर कुम्बले ने 619 फिर मैगराथ ने फिर कॉटनी वॉल्ष ने और अब बने है जेम्स एंडर्सन तो ये बहुत बड़ा सम्मान है ये 500 विकेट लेना टेस्ट मैचिस के अंदर इन में से कौन सा देश के साथ भारत ने एक अग्रिमेंट करा है ये दोनों मिलके कमर्शल अरेंजमेंट करेंगे कूल EMS सर्विस का जिससे जो खाना है फ्रेश फूड है वो अब एक बात और याद रखिए जापान के साथ हमने 15 MOU साइन करें है और एक देश है बेलारूस इसके राश्पती लुकाशेंको भी भारत आये थे इसके साथ हमने 10 MOU साइन करें तो कोश्चन किसी भी तरह से घुमा फिरा के पूछा जा सकता है और जापान के अंदर एक बहुत मशूर ज्वाला मुखी है जिसे बोलते हैं माउंट फुजी माउंट फुजी इनमे से अंतराष्ट्रिय अंडा कमिशन यानि इंटरनेशल एक कमिशन का वाइस चेर्मेन किसे अपॉइंट किया गया है ये मीटिंग हुई थी बेल्जियम के अंदर बुरुजिस में देखिए बेल्जियम जो देश है यहाँ पे है बुरुसेल्सिस की राजधानी और ये नेटो का हेड़कोर्टर है नॉर्ट अल्टरांटिक केटी और्गनाइजेशन अब आप ये बताइए इसके वाइस चेर्मेन कोन बने है इंटरनेशल एक कमिशन के ये इंडियन है इस जो इंटरनेशल कोस्टल क्लिनप डे है तटो की सफाई के लिए ये कब मनाय जाता है इसे मनाता है युराइटिड नेशन एनवार्मेंट प्रोग्रम जिसका काम है परियावन की रक्षा करना जलवायू परिवर्तन को रोकना ये मनाय जाता है 16 सितंबर को 16 सितंबर को और भारत में भी काफी बड़ा कोस्टलाइन है आप जानते हैं ये पैनिंसुलर इंडिया है सबसे लंबी कोस्टलाइन भारत में है गुजरात की दूसरे नंबर पर है आंधर परदेश की इन में से कौनसी ओर्गिनाइजेशन है जिसने MOU साइन करा है बॉन फूर्ड इंडस् उनमें एंटी ओक्सिडेंट होते हैं जो आपकी बॉड़ी से किटानूओं को और दूसरे जो जहरीले पदार थे उनको बाहर निकालते है इस तरह का गेहूं प्रोमोट करेंगे तो ये किसने किया है ये साइन किया है नेशनल एग्री फूड बायो टेक्नलोजी एक इंडेक्स आया है जिसको Q&I बोलते है शोट में किस देश की नागरिक्ता की क्वालिटी सबसे अच्छी मानी गई है पूरी दुनिया में ये देश है जर्मनी अगर आपको जर्मनी की सिटिजनशिप मिल जाती है तो समझ लीजिए ये एक सोने की खान मिलने के बराबर और पूरी दुनिया में सबसे नीचे था इसमें अफगानिस्तान 159 कंट्रीज में भारत का स्थान था 101 तो हमारी बहुत पीछे है हमारी नागरिक्ता की क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं है इस सर्वे के हिसाब से अफगानिस्तान सबसे नीचे था 159 नमबर पे जर्मनी क कौन सा देश है जिसने अपनी एक पर्था खतम कर दिये पर्था क्या थी पर्था ये थी एक ट्रडिशन था कि जो मुसलिम महिलाएं है वो गैर मुसलिम लोगों से रिष्टा नहीं रख सकती उनसे शादी नहीं कर सकती लेकिन अब कर पाएंगी अब जो मुसलिम महिला नह इनका निदन हो गया ये बीजेपी के सांसते कहां से महंत चांदनाथ ये थे अलवर से अलवर राजस्थान HSBC होंग कॉंग कॉंग एंड शंग हाई बैंकिंग कॉर्परेशन इसका हेड़कॉर्टर पहले चाइना में होता था लेकिन फिर लंडन में कर दिया गया था भारत जो है वो जापान और जर्मनी को पीछे छोड़के दुनिया की सब तीसरी सबसे बड़ी economy बन जाएगा कोन से साल तक बन जाएगा अमरीका और चाइना के बाद फिर हम ही होंगे तीसरी सबसे बड़ी economy दुनिया में नागालेंड जो राज्य है, नागालेंड इन में से direct benefit transfer scheme start करेगा financial year 2017 से, ये लागू करना start कर देगा, अब आप ये बताइए कि ये कौन सी scheme की मैं बात कर रहा हूँ, नागालेंड is going to start implementing DABT under which scheme beginning from the current financial year 2017, मैं बात कर रहा हूँ मन्रेगा की, मन्रेगा क्या होता है, इसमें आप आपको एक minimum certain number of days का employment मिलता है, रोजगार मिलता है, महात्मा गांधी National Rural Employment Guarantee Act, इसको बोलते है, मन्रेगा, और अब condition ये हो गई है, ये आधार से link कर दिया गया है bank account, इंजिनियर्स डे, 15 सितंबर को मनाया जाता है, very important, किसका जनम दिन होता है, ये जनम दिन होता है, भार इनमें से कौन सा राज्य है, जिसने प्रणाम Act को पास करा है, इसमें मतलब ये है कि जो वो सरकारी करमचारी, government employee, अगर वो अपने माबाप का खयाल नहीं रखेंगे, या अपने किसी दिव्यांग, भाई भेन का खयाल नहीं रखेंगे, तो उनकी salary में से 10 से 15% काट लिये जाएगा, ये एक अनोखा कदम उठाया है, असाम की सरकार ने, असाम में बहुत सारे national park है, wildlife century है, जैसे दिबरू साइखोवा है, मनास है, ओरांग है, काजी रंगा है, नामेरी है, तो ये सब है, असाम की राजधानी है, दिसपूर, मुख्यमंत्री है, सरबंदन सोनोबाल गवर्नर है, बनवारी लाल, पुरोहित, तो ये है असाम, प्रेजिरेंट रामनात कोविंद, जो है, भारत के चौदवे राश्पती हैं, ये, बिहार के गवर्नर थे पहले, इन्होंने लॉंच करा, एक पंदरा दिवसी है, स्वच्ता ही सेवा कैंपेन, स्वच्ता ही सेव अगर पुछे कौन से गाउं के अंदर करा, तो कानपूर का गाउं है, जिसे बोलते हैं, इश्वरी गंज गाउं, इश्वरी गंज गाउं, इन में से कौन से न्यूस पेपर को मिला है, गोल्ड अवर्ड, क्योंकि ये बेस्ट न्यूस वेबसाइट है, इनकी, ये की, और दा हिंदू का हम डेली, हिंदी और इंग्लिश में अनलिसिस देते हैं, स्टडी आईक्यू पे, तो प्लीज उसे देखिया करिए, जो वीर हैं, बहुत माने हुए फैकल्टी हैं हिंदी में, और जो प्रशान मवानी हैं, ये लंदन से पढ़े हुए हैं, पूरा जी देस्टिनेशन है ये इनका, और ग्यारवा येरोपियन नॉन स्टॉप देस्टिनेशन है, कहां तक डारेक्ट फ्लाइट जाएगी, एर इंडिया की अब, तो ये शहर बना है, कॉपनहेगन, कॉपनहेगन देखिये, डैन्मार्क की राजधानी है, कॉपनहेगन, ये स्कैं की अपॉइंट किया गया है, था, लेकिन अब उन्होंने अपना रेजिगनेशन दे दिया है, ये कह रहे हैं हम कोच नहीं करेंगे, ये भारत के पहले फोरन कोच थे महिला बॉक्सर्स के लिए, अब तो थे कहेंगे, क्योंकि उन्होंने रेजाइन कर दिया है, इनका नाम ह स्टीफेन कोटा लोल्डा, स्टीफेन कोटा लोल्डा, और इन्होंने कहा कि इनको सेलरी नहीं मिल रही है, और धंग से, और जो प्रोफेशनलिजम नहीं है, मतलब जो भारत में प्रोफेशनलिजम की कमी है, और ये कौन से देश के हैं ये भी पूछ सकते हैं, तो ये हैं के फ्रांस के वैसे राश्पती है इमेनोल मैकरॉन जो इनके इतिहास में सबसे कम उम्र के परधान मंत्री है और इनकी पार्टी का नाम है एन मार्ष फ्रांस की राजधानी है पैरिस जो युनेस्को का हेड़कुआटर है और जहां पर 2024 के उलम्पिक खेलोंगे नैशनल ग्रीन ट्राइबुनल यानि राश्ट्रे हरित अधिकरन इसने डिस्मिस कर दी है केंदर सरकार की प्रार्थनापली बैन हटाने की ओल्ड वीकल नई दिल्ली न्सीयार में देखिए दिल्ली न्सीयार में वीकल बैन हो गए है पुराने पॉलुशन की वज़े से नैशनल ग्रीन ट्राइबुनल ने बैन कर दिया था तो नैशनल ग्रीन ट्राइबुनल सरकार ने का प्लीज बैन हटालो नैशनल ग्रीन ट्राइबुनल ने दिल्ली आल्टीयों को ये कहा है कि वो डीजल वीकल जितने भी हैं उन्हें डी रेजिस जस्टेस स्वतंत्र कुमार। 2017 Independence Cup ये जो जीता है, कौनसी cricket team ने जीता है? 2017 Independence Cup ये जीता है पाकिस्तान ने. पाकिस्तान ने जीता है और इसमें 2020 match था ये, दो team में थी, एक तो थी पाकिस्तान और एक थी world 11. एक skill city बनेगी जिसकी capacity होगी 10,000 training sites की, याँ आप 10,000 लोगों को इसमें train कर सकते हो. कहाँ पे बन रही है ये? ये बन रही है असाम में. असाम में बन रही है skill city, skill development mission, कौशल विकास होगा यहाँ पर. जो railway है, उसने एक circular issue करा है. वो ये कि जो passenger है, वो अब जो उनका sleeping time है, याँ आपने देखा होगा कि जो passenger है, बहुत जल्दी सो जाते हैं, तो अब उनका जो सोने का time है, वो कितने घंटे से काट दिया गया है? तो वो काट दिया गया है, एक घंटे से. अब याद रखिए, passenger दस बजे से लेके सुबहे छे बजे तक ही सो सकते हैं. पहले ये time था 9 से 6, अब कर दिया है 10 से 6, तो एक घंटा सोने का time काट लिया है. देखे हमारे railway मंतरी जो थे, वो थे सुरेश प्रभू, अब बन गए commerce minister, नए railway मंतरी कौन बने है? पियूश गोयल, अब कुछ important चीज़े बता देता हूँ. देखे, पियूश गोयल सिर्फ हमारे पहले power minister थे, ठीक है, coal minister थे, इनके पास mining भी नहीं के पास था, इनके पास renewable energy, इतने सारे minister ये मंतराले थे इनके पास, power और renewable energy, यानि जैवी कुर्जा, ये चले गए है Mr. R.K. Singh के पास, जो बिहार से है, बिहार से सांसद है, और coal जो ह गया है, हरिंदर पूरी को, हरदीपूरी को, जो पहले diplomate बगारा थे, और नरेंदर सिंह तोमर के पास, drinking water और sanitation भी था, वो चला गया है, उमा भारती को, और उमा भारती के पास, जो सारे मंतराले थे, यानि गंगा cleaning, गंगा rejuvenation, और river development, और water resources, वो सब चले गए हैं, नित क्या कर दिया है, यह बहुत important question है, अब इन्होंने कर दिया है, vulnerable, endangered से घटा के अब कर दिया है, vulnerable, और यह बहुत जादा important question है, यानि पहले इनके साब से लुप्त प्राय था, मतलब endangered था, और अब यह vulnerable हो गया है, यानि थोड़ा सा danger इसका कम हो गया है, इन में से किस वेक्ति इन में से कौन से formula 1 driver है, जिन्होंने Singapore Grand Prix जीत ली है, Singapore Grand Prix, Singapore के परधान मंत्री है, Lee C.N. Lung, देखिए, Singapore में जो है, वहाँ परधान मंत्री ताकतवर होता है, और अभी नई वहाँ की वह बनी है, हमीदा, उनका ऐसे कुछ नाम है, वहाँ की प्रेजिदेंट बनी है, वह पहल इल्कुल नेपाल की तरह है, जहां की पहली female president विद्या देवी भंडारी बनी थी, अब यह बताएं सिंगापूर Grand Prix किस ने जीता है, सिंगापूर Grand Prix जीता है, Lewis Hamilton ने, Lewis Hamilton कौन सी गाड़ी चलाते है, यह Mercedes चलाते है, भारत ने अभी अभी Davis Cup का playoff मुकाबला हार गया, tennis की बा हुआ है, किस ने जीता, तो वो जीता, रफायल नडाल ने, इन्होंने French Open भी जीता था इस साल, और बागी दो है, Australian Open और Wimbledon वो जीते, Roger Federer ने, Amazon जो company है, उन्होंने, इन में से कौन से bank के साथ partnership करी है, अब यह loan देंगे 1 लाख रुपे से 25 लाख रुपे तक का, छोटे उ किसरे सबसे धनी आदमी है, इन में से कौन से देश के साथ, रशिया ने अपनी commercial airline service resume करी है 13 साल के बाद, रशिया ने इस देन में देश में अपनी विमान सेवाई देनी बंद कर दी थी, मतलब यहां से flight उडानी बंद कर दी थी, अब 13 साल के बाद दुबारा शुरू कर द यह देश है इराक, इराक की राजधानी है बगदाद, यहाँ पे चलती है मुदरा इराकी दिनार, तो इराक के बारे में बस इतना याद रखिये, और एक चीज़ और याद कर सकते हैं आप इसमें, रशिया ने एक टर्की के साथ, टर्की एक देश है जिसके राशपती है जो भारत भी आये थे अभी, जिने जामिया मिलिया, इस्लामिय उनिवस्टी ने डॉक्टर की उपादी भी दी थी, तो टर्की की राजधानी है अंकारा, हलांकि यहाँ पे दो इंपोर्टेंट शहर और हैं, एक है अंतल्या और एक है इस्तानबुल, तो टर्की के साथ S-400 यह anti-aircraft missile की deal भी साइन करिए, रश्या परदान करेगा इन्हें anti-aircraft missile और टर्की के बारे में मैंने बिता दिया, रश्या के बारे में बस इतना या ज़र सकते हैं, रश्या के जो लाश्पती हैं वो है वलादिमेर पूतिन, मुदरा चलती है रशियन रूबल, राजधानी ह मोस्को इन में से किस कम्पनी ने 500 करोड रुपे का धन एलोट किया है लाइवलि हुड एनांस्मेंट ओफ दे ट्राइबल के लिए भारत के चार राजियों में अगले 5 साल के लिए ये एक स्कीम चलाएंगे जिसका नाम है सीमी इसमें जो जो आदिवासी समुदाए के लोग है ट्राइबल है जो उनका उनमें रोजगार परदान किया जाएगा ये किया है टाटा ट्रस्ट में टाटा के चेर्में कोन है Mr. N. चंदर शेखरण आपको याद होगा मिस्तरी को हटा दिया था सारस मिस्तरी को तो एन चंदर शेखरन जो है ये उसके चेर्मेन है इन में से कौन सी ओर्गिनाइजेशन है जिन्होंने MOU साइन करा है NRDC यानि National Research Development Corporation के साथ स्टार्टप्स को प्रोमोट करने के लिए manufacturing और technology sectors के अंदर ये किया है आंदरपरदेश innovation society में है वो कितना क्रॉस कर गए है ये क्रॉस कर गए है 400 बिलियन डॉलर हमारे Reserve Bank of India के governor है उर्जित पतेल और सेबी के chairman है अजय त्यागी Securities and Exchange Board of India जिसका headquarter कहा है मुंबई में सेबी को SIDB के साथ confuse मत करना SIDB होता है Small Industries Development Bank of India इसका headquarter है लखनव में इन में से कौन वेक्ती है जो भारत को represent करेगा United Nation General Assembly session जो New York के अंदर हुगा Journal Assembly की बात हो रही है यहाँ पे और इसमें represent करेंगी हमारी विदेश मंत्री सुश्मा सवराज और एक बात बताईए भारत के permanent representative कौन है UN में अकसायद अगबुरुदीन यह है भारत के permanent representative संयुक्त राष्ट्र संग में और इस बार बात होगी terrorism के उपर और climate change के उपर इन में से किस महिला को Advertising Standard Council of India यानि ACI का Chairperson बना दिया गया है देखिए Chairman वर्ड होगा कहीं पर कई बार Chairperson होगा बात एक ही है जब महिला होती है तो हम यह किसने लिखी है यह किताब यह पांच tennis के grand slam जी चुकी है और Olympic medalist भी है और इन्होंने silver medal जीता था रशिया के लिए 2012 में क्या नाम है इनका 2012 के मैं Olympic हेलो की बात कर रहा हूँ आपको याद होगा 2012 में London Olympics हुए थे तो इनका नाम क्या है इनका नाम है मारिया शारापोबा मारिया शारापोबा रशिया की है यह यह बैन भी हो गई थी ड्रग्स लेती हुए पकड़ी गई थी तो फिर इनको बैन कर दिया था लगबग दो साल के लिए इन में से पहली महिला राइटर कौन बनी है जो एक इंग्लैंड के नोट पे आई है ब्रिटेन का जो नोट है इस पे किसकी फोटो आई है इस पे फोटो आई है जेन आस्टन की जेन आस्टन और यह 10 रुपे का नोट है प्लास्टिक 10 पाउंड नोट प्लास्टिक का बना हुआ है 10 पाउंड का आप जानते हैं कि ब्रिटेन में पाउंड चलता है और इनको 200 साल जो है वो मरे हुए हो गए है यानि इनकी 200 भी death anniversary थी जेन आस्टन की क्या आप जेन आस्टन की लिखी हुई कोई भी किताब बता सकते हैं जब और 10 किताब इन्होंने लिखी है और इनकी एक किताब बताता हू उस किताब एश्वरिय राय ने एक फिल्म भी बनाई है बिल्कुल मिलते जुलते नाम से तो अगर दोनों का नाम बताते हैं तो बहुत अच्छा है इन में से कौन से शहर के अंदर स्टूडेंट्स ने एक गिनीज वल्ड रिकॉर्ड बनाया है क्योंकि सबसे ज़्यादा लोगों ने नायसा करम एक साथ रिसीव करा साथ मिनट के लिए लगातार तो मैं ये किसकी बात हो रही है नायसा करम ये एक तरह का आयुरुवेदिक अब ये अधार शिला किस ने रखी रिजनल वोकेशनल ट्रेनिंग इंस्टिटूट है वोकेशनल ट्रेनिंग देगा जिससे रोजगार लोगों को मिल सके इसकी अधार शिला रखी वैंकया नैडू ने जो भारत के उपर आश्पती है इस पे लगबग 20 करोड रुपे का ख अधान कसीनी वोगन स्पेस प्रॉब ये सैटन में टकरा गया और 20 स साल तक इसने शनी घ्रहय के चकर लगाए ये किस ने लौझ किया था ये लौंच किया था नासा ने वेरे वरे इंपॉर्टेन नासा ने तो किया इथा European Space Agency ने साथ मिलके किया था और एजेंडिया, स्पैजिया, इटैलियन ने भी किया था तो ये वैसे मेंली नासा का मिशन था लेकिन इसमें फिर मदद की थी इटली की स्पेस एजेंसी ने भी और यूरोपियन स्पेस एजेंसी एसे ने भी 1997 में लॉंच हुआ था ये और 20 साल अंत्रिक्ष में राए इसमें से 13 साल इसने सैटन के चकर लगाएं अगर आप से पूछें कि इसने शनी ग्रहा में किस के चकर लगाएं शनी ग्रहा का एक चांद है जिसे बोलते हैं टाइटन, टाइटन के चकर लगाएं 20 साल अंत्रिक्ष में रहा, उसमें से 13 साल शनी ग्रह के चक्कर लगाए, शनी ग्रह में चकर किसके लगाए, शनी ग्रह के दो तारे हैं, दो मून हैं, एक है एंसलेडस और दूसरा है टाइटन, इन में से कौन सा बच्चा है जिसने अंडर 14 रैपिड और ब्लिट्स फॉर्मे कोन है, मैगनस कालसन, और मैगनस कालसन कोन से देश के हैं, नौरवे, सरकार जो है वो 37 सो करोड रुपे का प्लैन बना रही है, भारत में धाई लाग ग्राम पंचायत है जिने वाइफाई देगी, कब तक देगी, क्या टार्गेट रखा है, टार्गेट रखा है 2019, अब दे पंचायत तो आंसर है धाई लाग और इनको देगी मार्च 2019 तक, और हमारे जो मिनिस्टर है, लौ मिनिस्टर वो है रवी शंकर परसाद और डिपार्ट्मेंट ऑफ इलेक्ट्रोनिक्स एंड इंफोर्मेशन टेक्नलोजी वो भी है रवी शंकर परसाद, सेंट्र बॉर्ड जो आएकर विभा गया है मारा इंटम टेक्स डिपार्ट्मेंट उसने M.O.U. साइन करा है इनमें से किसके साथ, डेटा एक्सचेंज, यह दोनों मिलके डेटा को एक दूसरे के साथ एक्सचेंज करेंगे, C.B.D.T. के चेर्मेन है सुशिल चंदर और जो इंटाएक टेक्स के लिए होता है C.B.E.C. इसके चेर्मेन है बना जाजा सरना, यह दोनोंने साइन किया है Ministry of Corporate Affairs के साथ, Ministry of Corporate Affairs, Association of Community Development Finance Institution, साधान, साधान एक जो Community Development Finance Institution है, इसकी असोशियेशन, उसने कौन से बैंक के साथ म को सिस्टम बनाएंगे जिससे जो Unbanked Area है भारत के उनमें पहुचा जा सके, यह किया है इनोंने Hong Kong and Shanghai Banking Corporation यानि HSBC के साथ, और जो साधान की Conference हुई थी अभी अभी National Conference वो हुई थी नई दिल्ली के अंदर, Advertising Club का नया President कौन बना है? Advertising Club, यह replace करेंगे Mr. Raj Nayak को और इनका नाम है Vikram Sakhuja, विकram Sakhuja, जो हमारा Railway मंत्राले है उसने decide करा है कि जो passenger है, अब इस चीज़ का इस्तेमाल भी अपने verification के ले कर सकते हैं, identity proof के तोरपे कर सकते हैं, किस चीज़ का इस्तेमाल, अब आप mobile आधा card carry करने के जुरत नहीं है, आप उसको mobile phone में, जो electronic आधार card होता है, आपके mobile आधार उसका भी इस्तेमाल कर सकते हो, तो यह M आधार basically क्या है, यह एक mobile lab है, जिसको UIDAI ने launch करा है, यह किसी भी mobile phone पे, किसी भी number पे, यह आप इसको download कर सकते हो, PV संदू, यह पहली भारतिय महिला badminton player बनी है, जिन्होंने Korea Super Series जीती है, किसको हराया, तो इन्होंने अपना बदा ले लिया, world badminton championship में, पिछले महीने इन से बुरी तरह से हारी थी, इतना close match चला था, इतना close, और यह कहते हैं कि इतिहास का सबसे अच्छे matchों में एक था, तो यह बहुत heartbreak था इनके लिए, और अब इन्होंने इनको दुबारा हरा दिया है, और उतना ही close match यह था, तो यह है Nozomi Okuhara, इससे पता चलता है कि हमें कभी हरनी मानने चीए, पिछले ही महीने इनका heartbreak हुआ था, world badminton championship में, Nozomi Okuhura से हर गई थी, और इस महीने इन्होंने Korea Super Series में इन्हें हरा दिया, तो Nozomi Okuhara जो है, यह है जापान की, तो यह इस तरह से कभी हरनी मानने चीए, इससे हमें यह, वो मिलता है, सबक, इन में से कौन सा देश है, जिसने अपना पहला unmanned helicopter, unmanned का मतलब यह होता है, इस helicopter उड़ाने के लिए, इसके अंदर कोई व्यक्ति इसने शुरू कर दिया है, इसका वजन साड़े 400 kg है, यह है चाइना का helicopter, चाइना, चाइना के राज़ानी है Beijing, मुद्रा है, रैनमिन भी या यूआन, एक operation launch करा है भारत ने, जिससे जो बांगलादेश है, बांगलादेश के अंदर रहने वाले रोहिया मुसल्मानों को हम आर्थिक साहिता देंगे, खाना देंगे, पीना देंगे, यह सब देंगे, humanitarian assistance देंगे, आर्थिक साहिता देंगे, क्या नाम है इस operation का, इसका नाम है operation इंसानियत, operation इंसानियत, भारत में 40,000 refugee home ministry के साब से रह रहे हैं, और इन्हें हम deport करेंगे अभी, क्योंकि यह security के लिए खत्रा है, ऐसा कहा जा रहा है, मया मार के हैं यह refugee, मया मार में 4% मुसल्मान है, 1.5% रोहिंगया मुसल्मान है, और मया मार की राजधानी है, नेपी डाओ, यहां के राश्पती है, हतिन कयाओ, और वैसे सबसे strong leader है यहां की आंग सांसू की, जो Nobel Prize Peace के लिए जीच चुकी है भारत और पाकिस्तान जो है, उनके बीच में Indus Water Treaty को लेके वारता अभी-अभी खतम हुई है, कोई agreement नहीं हुआ, यह talks कहां पे हुए थे, यह talks हुए Washington DC के अंदर, Washington DC, Indus Water Treaty जो है आप जानते हैं भारत पाकिस्ताने साइन करी थी, इसमें Indus नदी का जो पानी है उसको लेके इसमें बात हुई थी, Indus नदी कहां से निकलती है, यह निकलती है तिबबत से, केलाश मांसुरवर के पास से निकलती है, ना सिरफ Indus बलकी सतलुज और भ्रहमा पुत्र भी यहीं से निकलती है, जर गाल, तुलगा, एड़ देना बात, यह अभी-अभी dismiss कर दिये गए हैं, यह कौन से देश के परधान मंत्री थे, इनको हटा दिया गया है, यह थे मंगोलिया के परधान मंत्री, मंगोलिया जो है, यहाँ पे एक महसूर मरुस्थाल है, जिसको बोलते हैं, गोबी डेजर्ट, और मंगोलिया की राजधानी है, उलन बतौर, इन करप्शन में परधान के लिए और रेल एप्लिकेशन के लिए, कौन सी कंपनी है यह, यह कंपनी है, फोर्स मोटर्स, फोर्स मोटर्स, और यह कहां पे बनाएंगे यह, यह बनाएंगे पुने के पास एक जंगा है, जिसको बोलते हैं, चकान, डिजिटल पेमेंट एप गूगल ने राजधाने के लिए 16 सितंबर को मनाते हैं, यह कौन से उसकी anniversary होती है, 30th anniversary किसकी होती है, यह होती है, मौन्ट्रियाल प्रोटोकोल की, मौन्ट्रियाल केनेडा में एक जंगा है, और मौन्ट्रियाल पॉपुलर इसलिए क्योंकि यह वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजंसी का ह इन में से भारत के स्लोवाकिया में नए राजदूत कौन बने हैं? ये सिर्फ ये रट लीजिये, इनका नाम है हर्ष कुमार जैन. और स्लोवाकिया की राजदानी क्या है? ब्रटिसलावा. अभी अभी भारत और कुवैत के बीच में आर्थिक रिष्टे अच्छे करने के लिए, साइंस तकनीक पे काम करने के लिए साथ आपसी सहयोग के लिए एक तीसरी मिटिंग हुई थी कुवैत के अंदर ही. भारत की तरफ से कौन गया था? भारत का डेलिगेशन लीड किया था तक, 48 किलोमेटर तक और इसे हमारी खुद की भारत ने बनाया है DRDO ने, डिफेंस देवर्फमेंट और्गनेशन ने, जिसके चेर में है डॉक्टर S. क्रिस्टोफर. केंदर सरकार ने एक no-fly list बनाई है, no-fly list का मतलब यह है कि अगर आप विमान में जाके अभधर विवार क के साथ या दूसरे लोगों के साथ तो फिर आप बैन कर दिये जाओगे, अब इसमें तीन केटेगरी बनाई गई है, इनमें से कौन सा ऐसा behavior है जो वो नहीं है, कौन सी केटेगरी नहीं है, तो पहला है loud and angry display in public, या अगर विमान में जोर जोर से चिलाओगे तो आपको बैन कर दिया जाएगा, दूसरा अगर आप physically abuse करोगे किसी को, या unruly physical gesture करोगे, अबदर इशारे करोगे, verbal harassment करोगे, गाली गलोज करोगे, तो आपको बैन कर दिया जाएगा, life threatening किसी को जान से मारने की धमकीत होगे, assault करोगे, तो कौन सा नहीं है इनमें, तो इनमें नहीं है loud and angry display in public, ये नहीं है, बागी तीनों category है, लेवल वन बैन होता है, तीन महीने के लिए बैन कर दोगे, लेवल टू में अगर आप किसी से हता पाई करोगे, और छे महीने का बैन हो जाएगा, और अगर किसी को जान से मारने की धमकी बंकी जैदी, तो minimum दो साल का बैन हो जाएग इसमें NATO के सारे country ने participate कर रहा है, और NATO का latest member कौन सा देश बना है, Montenegro, अब ये बताईए, aurora 17 कहां पे हुई, aurora 17 कहां हुई, किसने मेजबानी करी इसकी, इसकी मेजबानी करी, Sweden में, Sweden, और ये 20-20 साल में सबसे बड़ी military exercise थी, 19,000 सैनिकों ने participate कर रहा था इसमें, Sweden की लाँच करा है, एक website, जिससे जो businessman है, अगर उन्हें goods and services tax में कोई दिक्कत है, तो वो अपनी इस पे register कर सकते हैं, अपनी complaint, अपनी शिकायते कर सकते हैं, इसका निवारन फिर बाद में किया जाएगा, ये लाँच करा है, उत्तर परदेश ने, उत्तर परदेश, और GST जो ह अपनी इदन हो गया, इन्होंने कोन से युद में भारत की एरफोर्स की अगुवाई करी थी, तो इन्हें पूरे सम्मान के साथ विदा किया गया, बहुत ही जावाज ये अफसर थे, और इन्होंने 1965 का जो भारत पाकिस्तान युद हुआ था, उसमें अगुवाई की थी, और ये पहले इंडियन एर फोर्स चीफ थे, जिनको इस पद पे रखा गया था, अभी हमारे जो एर चीफ हैं, चीफ अफ दी एर स्टाफ जिसे बोलते हैं, वो हैं, बी-एस धन्वा, इनमें से कौन वेक्ति है, जिसे इंटरनेशन ओलंपिक कमेटी ने अपने एथिक्स कम के सेक्रेटरी जरनल होते थे पहले, तो ये बने हैं अब एथिक समीशन के, और इंटरनेशन ओलंपिक कमेटी का चेर्मेन कोन है, ये जरूर पूछेंगे आपसे, ये है थॉमस बैक, और इसका हैड़क्वार्टर भी जरूर पूछेंगे, लौजैन में है, लौजैन है फीफा का, तो फीफा का है जूरिक में, इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का है लौजैन में, तो ये शायद थोमक बाख है, अगर मैं गलत नहीं हो तो, खेर, जापान इंटरनेशनल कोपरेशन अजेंसी, जिसे बोलते हैं, जीका, जीका क्या करता है, दूसरे देशों में न मिलियन डॉलर, और टोटल प्रोजेक्ट की कोस्ट है 111 मिलियन डॉलर, जीका के प्रेजिरेंट कौन है, ये पूछ सकते हैं, शिनी जी किटा ओका, दुनिया की सबसे, दुनिया के सबसे बुड़े वैक्ती, इनका निधन हो गया, इनका नाम था, वॉलो मोस ब्राउन, जमेका जाना जाता है उसेन बोल्ट के लिए, उसेन बोल्ट के लिए, अब आपके लिए आज का तीसरा सवाल, जमेका की राजधानी लिखके बताओ, कमेंट्स के अंदर, सुजूकी मोटर, जपान की कमपनी आप जानते हैं, ये एक लिथियम आयन बैटरी प्लांट लगा लगा रही है, गयारा सो करोड रुपे, गयारा सो क्यावन करोड रुपे की लागत से भारत में कहां लगा रही है, ये गुजरात में लगा रही है, गुजरात में कहां लगा रही है, गुजरात में एक जंगा है, हंसलपुर, यहां लगा रही है, हंसलपुर में, और इसके चेर्मेर है Osamu Suzuki इन में से श्रिलंका की कौन सी युनिवर्सिटी है जिसने और्गनाईज करा इंडो श्रिलंका हिंदी कॉन्फरेंस इसका थीम था हिंदी e-learning identity and possibility हिंदी को बढ़ावा देने के लिए भारत श्रिलंका तक को हिंदी सम्मेलन आप देख सकते हैं यहाँ पर हिंदी दिवस के उप्लक्ष में इनों है अजित किया इसका नाम है केलानिया युनिवर्सिटी केलानिया युनिवर्सिटी इन में से कौन सा श्रिलंका है जिसने टॉक किया Indian cities को एक study conduct कर आई है Zip Zet ने Most stressed out cities in the world यानि इन इस शहर पर दुनिया के जो सबसे ऐसे शहर हैं जिनमें सबसे अधा जनसंख्या का दवाब है उसमें भारत का कौन सा शहर था भारत का शहर है इसके अंदर दिल्ली दिल्ली का स्थान है 142-150 देशों में इस नमबर पे कौकता 131, मुंबई 138 यानि दिल्ली में सबसे ज्यादा इस वक दवाब है D.A.R.P.G क्या होता है ये Department of Administrative Reforms and Public Grimances इसने दो दिवसी है Regional Conference एक आयोजित करी Good Governance, Suciation and Replication of Best Practices की कहां पे आयोजित करी ये करी गोवा के अंदर गोवा के मुख्य मंत्री है मनौर पारिकर जो पूर्व हमारे डिफेंस मिनिस्टर थे और गोवा की गवर्नर है मृदुला सिनाव जो हिंदे की महशूर साहित्यकार है गोवा में है Dr. Salimali Bird Century याद रखिए Dr. Salimali National Park जमू कश्मीर में है लेकिन Dr. Salimali Bird Century है गोवा के अंदर और गोड गवर्नेंस दे कमबन आते हैं 25 दिसंबर को क्रिस्मस वाले दिन क्योंकि उस दिन बढ़े होता है अटल बहरीवाज पई जी का केंद्र सरकार ने डिसाइड करा है कि वो एक लाख रेफ्यूजी उनको सिटिजन्शिप देंगे ठीक है उन्हें नागरिक्ता देंगे भारत की जो हमारे नौर्थ इस राज्यों में रहते हैं कौन से आदिवासी समुदाएके हैं ये ये हैं चक्मा और हजोंग तो आंसर है 3 and 4 चक्मा और हजोंग जो की बांगलादेश के चितागॉंग हिल ट्रैक्ट एरिया से आए हैं भारत एक देश है पेरू दक्षिन अमरिका का देश है पेरू जिसकी राज़ानी ये लीमा पेरू का नया परधानमंत्री कोन बना है इन्हें अपोइंट किया वहां के राश्पती पेडरो पाबलो ने क्या नाम इनका नए इनका नाम है Mr. Mercedes Arouse Mercedes Arouse और पेरू की मुद्रा क्या है Soul इन में से कौन से बॉलिवूड के अक्टर है जिनने Global Diversity Award मिला है ब्रिटेन की पार्लेमेंट से British Parliament House ब्रिटेन की पार्लेमेंट में दो हाउस होते हैं एक निचला सदन एक अपर हाउस निचले सदन को बोलते हैं House of Commons यहाँ पे चुनके जो लोगें इलेक्ट हो के आते हैं जैसे भारत में लोग सभा है उसका equivalent है यह और दूसरा होता है House of Lord जो भारत की राजे सभा के equivalent है और इसको बोलते है Westminster Parliament हमने यह model यही से लिया है by camera जो परलिमेंट है हमारी तो Global Diversity About British Parliament ने किसे दिया है यह दिया है सलमान खान को सलमान खान को JP Domini इन्होंने retirement अपना ले लिया है test matches से cricket में यह कौन सी देश के लिए खेलते थे JP Domini इन्होंने 46 test matches खेले हैं 2008 से सेबी के secondary market advisory committee ने अभी अभी जो trading hour है उन्हें extend करने का निर्णे लिया है यह committee के अध्यक्ष कौन है इनका नाम है Mr. जैंत वर्मा यह भी पूछ सकते हैं जैंत वर्मा committee क्यों बनी थी यह check करने के लिए बनी थी कि हम जो हमारे trading hour है उन्हें बढ़ा सकते हैं के नहीं इन में से कौन सा एक air to air missile है beyond visual range air to air missile जब हवा ही हवा में मारेगा मतलब हवा में ही जाएगा हवा में ही मारेगा उसे बोलते हैं air to air missile यह अभी production इसका होगा और भारत की जो army है उसको यह मिल सकता है इसके successful trial किये जाएंगे इसका नाम क्या है इसका नाम है अस्त्र और हमारे army के chief होने विपिन रावत इन में से कौन सा राज्य है जिसने launch करा है mission one million initiative जिसमें 10 लाग बच्चों को football खेलना सिखाया जाएगा तो यह किसने launch करा है यह launch करा है महाराश्टर ने और आप जानते हैं कि जो FIFA under 17 world cup है वो भी भारत में शुरू हने वाला है पहली बार इसका final salt lake studio में खिला जाएगा जो मोहन बगान का home ground है इन में से कौन सी company है जिसने top करा brands है top 50 most valuable Indian brand 2017 जिसने announce करा WPP और कांटर मेलवाड ब्राउड ने जानि भारत के 50 सबसे valuable company में number one company कौन सी है भारत की यह company है HDFC bank लगातार चोथी बार और इसमें Reliance GO है वो 11 नंबर पे है यह नई इसमें आई है Reliance GO तो HDFC bank के managing director कोन है इनका नाम है Mr. Aditya Puri इन में से कौन सा bank है लोन देगा यानि वो महिलाएं जो काफी कम कमाती है रूरल इंडिया में उनको लोन देगा इसके लिए ADV से लोन लिया है 200 मिलियन डॉलर का यह लोन लिया है Indus Indbank ने Indus Indbank का headquarter है मुंबई में और Mr. Ramesh Shobati Mr. Ramesh Shobati है इसके chairman और एक है Mr. Atul Shobati अतुल Shobati है भेल के chairman तो इस तरह से connect करना सीखिए चीजों को जारनी Benedictson इन्होंने कौन से देश के परधान मंतरी पत से इस्तिफा दे दिया है तो इस देश की जो मुद्रा है वो है क्रोना और चलता है यहाँ पर रेकियाविक क्रोना ही है Sweden की मुद्रा और यह देश Sweden के अंडर ही आता है यह देश है Iceland इसकी राज़ानी है रेकियाविक तो यह थे current affair इस अफते के इस वीडियो के दुरान मैंने काफी आप से question पूछे है उनके answer comments में लिखिए तो इस वीडियो में बहुत सारी extra information भी मैंने आपको दिये वीडियो शेयर करिए और अपना फर्जने भाई है Thank you for watching